कुछ हाथ ऐसे होते हैं जब वो एनालिसिस के लिए आते हैं तो पहली नज़र में देखकर ही ये लग जाता है कि एक सर्टेन टाइम पीरियड तक इन्हें struggle देखना पड़ सकता है। ये हाथ उन्हीं हाथों में से एक है। आज इस हाथ का एनालिसिस करना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। जुपिटर की फिंगर रिंग फिंगर से छोटी है। ऐसे लोग निर्भीक होते हैं, निडर होते हैं, रिस्क टेकर होते हैं, साथ ही साथ bussiness सेंस इनके अंदर ज़्यादा होता है। लिटिल फिंगर पहले पर्व तक नहीं पहुंच पा रहा है, तो ऐसे लोगों के अंदर ये लोग टाइम को, पैसे को, वर्क को मैनेज नहीं कर पाते हैं। डिसिप्लिन का अभाव होता है। अंगूठा जब झुकाव ले रहा हो हथेली की तरफ तो दोस्तों की संख्या इन लोगों की बहुत कम होती है। जुपिटर की फिंगर भी झुकाव ले रही है मिडिल फिंगर की तरफ, तो धार्मिक भावनाएं इन लोगों में बहुत ज़्यादा होती है। अब चलते हैं माउंट्स की तरफ। जुपिटर का माउंट बिल्कुल भी सही नहीं है, अच्छा नहीं है, टिल्टेड है। ऐसे लोगों की social life, family life, marriage life तीनों डिस्टर्ब होती है। शादी में देरी होती है, तरक्की मिलने में देरी होती है। सटन माउंट इस पिक के हिसाब से फ्लैट है, लेकिन बाकी जो पिक्स इन्होंने भेजे हैं उसमें स्वेलिंग लिए हुए लग रहा है, तो आप खुद से देख लीजिएगा। अगर ये फ्लैट है तो बहुत अच्छा है, बढ़िया है। जितनी मेहनत आप करेंगे उतनी सफलता आपको मिलेगी। आलस आपके अंदर बिल्कुल भी नहीं होगा। लेकिन अगर ये स्वेलिंग लिए हुए है तो फिर उसके मायने बिल्कुल डिफरेंट हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा निगेटिव इम्पैक्ट आता है, डिप्रेशन देता है। ऐसे लोग जिनके हाथ में सटन माउंट फूला हुआ है, ऐसे लोग अगर किसी भी काम को करते हैं और पहली बार में उस काम में वो सफल नहीं हो पाते हैं तो फिर नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट अटेम्प्ट लेने से डरते हैं और डिप्रेशन में चले जाते हैं। सन माउंट अच्छा है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, सन माउंट प्रोमिनेंट तो है लेकिन क्रॉस का साइन है, यानी निगेटिविटी यहां भी है। सन माउंट पे क्रॉस बिल्कुल भी किसी भी एंगल से अच्छा नहीं माना जाता है। ये माउंट के एनर्जी को कम कर देता है, प्रभाव को कम कर देता है। जो तरक्की हाथ में जिस टाइम पे लिखी है उसमें थोड़ा ज़्यादा वक्त लग जाता है। मर्क्यूरी माउंट इनके हाथ में बहुत अच्छा है। ऐसे लोगों के अंदर bussiness सेंस बहुत अच्छा होता है, बात करने में वाकपाटु होते हैं, लोगों को लुभाने का काम जान जानते हैं ये अपनी बातों से, शब्दों का अभाव नहीं होता है, बोलने की कला बहुत अच्छी होती है।
लोअर मार्स, लोअर मार्स अच्छा नहीं है, इम्यूनिटी इनकी थोड़ी सी वीक होगी, मुझे ऐसा लग रहा है। अपर मार्स अच्छा है, लोगों से जब मिलते होंगे एनर्जी के साथ मिलते होंगे। वेनस माउंट बहुत अच्छा है, लग्जीरियस लाइफ होगी इनकी, किसी भी चीज़ का भाव एक सर्टेन टाइम पीरियड के बाद नहीं होगा, सब कुछ होगा इनके पास। मून माउंट अच्छा है, बढ़िया है, उभार लिए हुए है, तो विदेश से धन प्राप्ति के योग बनते हैं, बाहरी लोगों की मदद इन्हें ज़्यादा मिलेगी। तो अगर ये फॉरेन जाके जॉब करने का सोचे, क्योंकि ये हाथ bussiness का नहीं है, जॉब का है, अगर ये जॉब करने का सोचे तो इनके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। हार्ट लाइन इनकी स्टार्ट भले हुई है जुपिटर से, लेकिन देख रही है मंगल की तरफ, मार्स की तरफ, तो हल्का सा दुख, गुस्सा आता है इन लोगों को, ज़्यादा थोड़ा सा ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा झुकाव नहीं है, हल्का सा गुस्सा भी रहता है इनके अंदर और भटकता है मन, एक जगह पे शांति से मन रहता नहीं है। और ये चीज़ इनके माइंड लाइन पे भी है, क्योंकि इनकी माइंड लाइन स्टार्ट हो रही है मार्स से, तो ऐसे लोग प्लानिंग बहुत बनाते हैं, बहुत ज़्यादा, लेकिन जब इम्प्लीमेंट करने की बात आती है तो वहाँ पर ये वीक हो जाते हैं। प्लानिंग बनाने में तो माहिर होते हैं, लेकिन उस प्लानिंग को ज़मीनी स्तर कैसे दी जाए वो इन्हें समझ में नहीं आता है। ये वाला प्रॉब्लम है इनके हाथ में। साथ ही साथ लाइफ लाइन बिल्कुल जुपिटर से स्टार्ट हो रही है, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं है। तरक्की वाला हाथ है, लेकिन देरी तो होगी तरक्की में, इसमें कोई डाउट मुझे नहीं है। अब पिक्चर क्वालिटी की बात कहाँ पे आती है? अब होता ये है कि अगर मैं इसको जूम इन करूँ या आपकी बाकी पिक्स को मैं जूम इन करूँ, इसमें कोई रेखाएँ सही से समझ में आती ही नहीं है। पिक्चर क्वालिटी में यहीं पे आप लोग मात खा जाते हैं। आपको लगता है कि आपने ये उंगलियां चार अच्छे से भेज दी और हम प्रिडिक्शन अच्छे से कर देंगे, नहीं होता है। बहुत माइन्यूट चीज़ें देखनी होती है, लाइंस देखनी होती है। तो जो भी है, अगर आपको ये प्रिडिक्शन सही से करवाना है तो प्लीज़ अपने हाथ की पिक्स कम से कम क्लियर भेजिए, अच्छी भेजिए, क्वालिटी अच्छी रखिए। इस हाथ में भी जूम इन करिए तो ब्लर जैसा फील होता है, वो नहीं हो, ये आप पहले से चेक कर लीजिएगा जिनको भी अपने हाथ का एनालिसिस करवाना है मुझसे। अब क्या है कि पिक्चर्स बहुत लिमिटेड हैं, बाकी सब ब्लर है, बहुत ज़्यादा ब्लर है, एक यही पिक्चर है जो थोड़ा बहुत सही है। अब इसमें मैं देखने की कोशिश करती हूँ कि सन माउंट पे पॉजिटिव साइन कौन-कौन से हैं। एक तो यहाँ पे ये लग रहा है मुझे, लेकिन ये कंप्लीट है या नहीं इस पे मुझे डाउट है। ये हो गया स्क्वायर का साइन। अगर ये इतना बड़ा स्क्वायर होगा तो पैसे का भाव इनको नहीं होगा, एक वक्त के बाद काफ़ी पैसा इनके हाथ में आएगा। लेकिन अगर ये इनकम्प्लीट होगा तो फिर उसके अलग मायने हो जाएंगे। पिक्चर सही नहीं है, इसलिए मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हो नहीं हूँ कि क्लियर है कि नहीं है।
इसके साथ ही अब मैं कहाँ से देखूँ कि आपके हाथ में यश साइन है कि नहीं है? मुझे कहीं से नज़र ही नहीं आ रहा है कुछ। अगर यश का साइन होगा, फेम का साइन होगा तो फेम मिलेगा, नहीं होगा तो फिर दिक्कत आएगी। government job के लिए फेम साइन को क्लियरली देखना मेरे लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है, जो कि इस हाथ में मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। तो government job आपकी लगेगी कि नहीं लगेगी, आप मुझे पर्सनल मैसेज करके एक अच्छी सी पिक भेज दीजिएगा, तभी मैं बता पाऊँगी। पैसे की कमी नहीं है, वो इस हाथ में है, क्योंकि यहाँ पे एक अच्छी सी फिश की साइन बन रही है, एक अच्छी सी, लेकिन थोड़ी ऊपर है। तो पैसा तो होगा, लेकिन मैंने पहले भी बोला है कि एक सर्टेन एज के बाद, उससे पहले नहीं। वो ये फिश की साइन भी बता रही है। बाकी ट्रायंगल मुझे कहीं भी इनके सन माउंट पे नज़र नहीं आ रहा है, इनके भेजे हुए पिक के हिसाब से। स्क्वायर बहुत है लेकिन इनकम्प्लीट है। इनकम्प्लीट इसलिए भी हो सकते हैं क्योंकि आप अभी तक उस फील्ड की तरफ गए नहीं हैं। स्क्वायर जब ज़्यादा होते हैं तो बहुत ज़्यादा पैसा ये देने का काम करता है, सन माउंट पे जब होता है। अब चलते हैं अदर्स माउंट के साइन को देखते हैं। जुपिटर का माउंट भी मुझे क्लियरली नज़र नहीं आ पा रहा है कि इस पर कौन सा साइन है नहीं है। ना मुझे स्क्वायर नज़र आ पा रहा है यहाँ पे, ना ही यहाँ पे ट्रायंगल। मैं नहीं कर पा रही हूँ इस हाथ का प्रिडिक्शन सही से, क्योंकि मुझे कुछ भी नज़र नहीं आ पा रहा है इसमें। बाकी पिक्स देखते हैं। इस हाँ ट्रायंगल है, ट्रायंगल है। ट्रायंगल जब हो हाथ के अंदर जुपिटर माउंट पे, तो ये पद तो दिलवाता है, ये तरक्की दिलवाता है, ये ब्रिलियंसी को बताता है कि इंसान ये जिसका भी ये हाथ है ये इंटेलिजेंट बहुत है, दिमाग बहुत है इसके अंदर। तो एक पॉजिटिव साइन है इनके हाथ में, वो भी ट्रायंगल का, तो अच्छा साइन माना जाएगा। इसके साथ ही यहाँ पर भी मुझे आभास हो रहा है कि फ़िश का साइन है, अब है कि नहीं है वो क्लियर नहीं है, लेकिन लग रहा है। तो साइन तो है इनके अंदर जॉब की, लेकिन government job के मुझे नहीं लग पा रहा है। थोड़ा सा वीक मुझे लग रहा है अभी तक, जो पिक्स इन्होंने भेजी है उस हिसाब से मैं बात कर रही हूँ। इस पिक में भी कुछ भी क्लियर मुझे दिखाई ही नहीं दे रहा है, क्या बोलूँ मैं आपको। bussiness का हाथ ये नहीं है, इस बात से मैं श्योर हूँ। है तो ये जॉब का हाथ। government job लेने के लिए इनको मेहनत थोड़ी ज़्यादा लगेगी, क्योंकि साइन का भाव है इस पिक्स वगैरह के हिसाब से अगर होगा तो आप मुझे भेजिएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे ये सन माउंट का पिक मुझे एक बार और चाहिए आपका, और ये जुपिटर के माउंट का, वो पर्सनल मैं आपको बता दूंगी। जॉब का हाथ है, private job का ये मुझे ज़्यादा लग रहा है, वो इसलिए क्योंकि देखिए इनका जो लक लाइन है वो भी टूट टूट के चल रही है, यहाँ से फिर यहाँ से। प्रोमिनेंट एक भी लक लाइन इनका मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। जब इस तरह से लक लाइन बीच बीच से टूट टूट के निकलती है, एक नई दिशा पकड़ती है, तो ऐसा लगता है, आभास होता है कि ये जॉब चेंज को दर्शाता है। तो एक government job एम्प्लॉय को जॉब चेंज करने का अगर टाइम भी, मौका भी मिले तो एक या दो बार होता है, लेकिन इनके हाथ में दो तीन, तीन से चार बार है, तो इस वजह से मुझे private job का हाथ ज़्यादा लग रहा है। लेकिन इसके बावजूद भी चलिए अब टाइम पीरियड देखते हैं कि कब इनको तरक्की मिलने के चांसेस हैं। ये एज होगी तकरीबन 27, 26 के आसपास। मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई ना कोई तरक्की इनको मिलेगी, हो सकता है जॉब वगैरह में मिले। यहाँ पर जा कर के ये ब्रेक हो रही है 34 के आसपास, 35, 36 से दो नई भाग्य रेखा इनकी निकल रही है, धन रेखा जिसको कहते हैं, वो निकल रही है। और जब इस तरह से एकदम पतली सी धन रेखा निकलती है, थोड़ी सी ब्लर, तो ये मेहनत बहुत करवाती है और मेहनत के बल पर ही इंसान तरक्की पाता है अपने जीवन में। अगर इन्हें government job चाहिए और ये चाहते हैं government job में जाना, तो इन्हें मेहनत बहुत ज़्यादा लगेगी, वो इनका हाथ बता रहा है। और हाथ की जो लाइंस हैं वो चेंज होती हैं, इस बात को दिमाग में याद रखिएगा। अपनी मेहनत से, अपने कर्म से आप अपने हाथ की रेखाओं में बदलाव ला सकते हैं, लेकिन हाँ, जब चेंज करना होता है तो मेहनत बहुत ज़्यादा लगती है, चाहे वो जीवन में हो या सॉफ्टवेयर में हो। चेंजेस जब भी आएंगे तो मेहनत लगेगी फिर उसमें। सनलाइन जो भी है आपकी, वो यहाँ से स्टार्ट हो रही है, माइंड लाइन से। माइंड लाइन से जब भी सनलाइन स्टार्ट होती है तो ये struggle को दिखाती है। struggle बहुत करना होता है ऐसे लोगों को। आपके हाथ में struggle तो है, इसमें मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत आसान है आपके लिए तरक्की हासिल करना, तरक्की पाना, लेकिन एक चीज़ याद रखिए, अपने कर्म से, अपनी मेहनत से आप अपने हाथ को चेंज कर सकते हैं। और इसका प्रूव है मेरे पास, जो आने वाले वीडियोस में मैं आपको, मैं सभी यूज़र्स को दिखाऊंगी कि किस तरह से एक इंसान ने अपने कर्म से अपने हाथ की लकीरों को बदला है, वो भी सात साल के अंदर, कहाँ से कहाँ पहुँचे हैं वो, वो मैं आपको दिखा दूंगी। लेकिन फ़िलहाल तो यही है। और एक और चीज़ है, आपकी माइंड लाइन वे भी है, वे भी मतलब घुमाव ज़्यादा ले रही है, फ्लक्चुएशन दिखा रही है, ऊपर नीचे जा रही है थोड़ी सी, तो ऐसे लोगों का मन शांत नहीं रहता है, घूमते रहता है। कभी मन करता है क्या, जैसे आज ये अच्छा लगा तो कल कुछ और अच्छा लगेगा। टीवी पे आज मूवी देखी तो मुझे फौजी अच्छा लग गया, कल वकालत करते किसी को देख लिया तो वकील अच्छा लगे मुझे वो बनना है, कल फौजी बनना है, फिर डॉक्टर बनना है, कभी इंजीनियर बनना है, कभी बिजनेसमैन बनना है। तो यहाँ पे स्टेबिलिटी, दिमाग के अंदर स्टेबिलिटी का अभाव होता है, वो आपके हाथ में दिख रहा है। और हो सकता है इस वजह से भी कोई भी साइन आपके क्लियरली नहीं बन पाए हैं। तो अगर आप अपनी ज़िंदगी में कुछ अच्छा करना चाहते हैं तो मैं ये रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी कि अपनी सोच को पहले तो सही कीजिए, क्योंकि आपकी माइंड की जो माइंड के जो थॉट्स हैं वही लाइंस के रूप में आपके हाथ में बनते हैं। तो उस थॉट्स को सही कीजिए, सोच को सही कीजिए, लाइंस अपने आप सही हो जाएंगी। स्क्वायर बहुत है पॉजिटिव, ऐसा नहीं है कि आपके हाथ में पॉजिटिव साइन नहीं है, बहुत है, लेकिन क्लियर नहीं है। एक भी एक होता है ना कि हाँ एकदम एकदम सटीकता के साथ, हाँ यहाँ पे स्क्वायर बन रहा है, यहाँ पे बन रहा है, लेकिन सब आधा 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 अधूरा बन रहा है। तो ये क्या है, ये दिखाता है कि इंसान खुद श्योर नहीं है कि उसको करना क्या है। तो आप खुद से श्योर हो जाइए आपको क्या करना है। और मुझे हो सके तो यहाँ और यहाँ की, यानी सन माउंट और जुपिटर माउंट की पिक्स भेजिए। आपका हाथ जॉब का है, bussiness का तो बिल्कुल भी नहीं है, सोचिएगा भी मत, लॉस में चले जाइएगा, क्योंकि एक सर्टेन टाइम पीरियड तक आपको लॉस ही लॉस दिखाई दे रहा है। जॉब में रहिएगा तो सिक्योर रहिएगा, तो जॉब ही कीजिए। private job का हाथ मुझे अभी फ़िलहाल ज़्यादा लग रहा है, बाकी आपके कर्म पे डिपेंड करता है। अगर आप government job की तरफ जाना चाहते हैं तो थोड़ी मेहनत आपको ज़्यादा लगेगी। बस आज के लिए इतना ही। और जितने भी यूज़र हैं, अगर आप एनालिसिस करवाना चाहते हैं तो अपनी पिक्स भेजिए, लेकिन प्लीज़ क्लियर पिक भेजिए, अदरवाइज़ आप ही का फ्यूचर मुझे बताना है। तो आप अपने फ्यूचर के साथ इतना अन्याय कैसे कर लेते हैं? एक ब्लड पिक आप कैसे भेज देते हैं?